नमस्कार, very good morning to you all आज दिखे हमीं प्रोड्कास्ट लाई साउंड क्लाउड मा पनी राखते चौं साउंड क्लाउड को प्लेटफर्म मा राखते चौं यूट्यूब को हम्रो चैनल दिशानेर देस्टीबी माते योच्खादाई नहीं छा रबिसतारे अन्या डिजटल प्लेटफर्म मा पनी असला फईला उथ जाने चौं डिजटल दुनिया अनन चाहा हरी अनन्त हरी कथा अनन्ता भने हस्तों मो पनी विसतारे विसतारे सिख़्ते चौं खेर, आजको विशाय माँचाईनी आजको संदर्वचाई प्रतिवा, तालेंट को मुझे कुरारो युवा पुस्ता का साथियर संगा शेयर गरना चान्चू हुआ प्रतिवा, प्रतिवा के लिगनी है को मुझे कुल फश्वात, किसा प्रतिवा शेयर से नग के को साथियर संग से कुल豆 कुल मैं में जोची निंए दर्तिवा शेयर संग coz प्रतिवा को सकत् fire आजको लोड़ू साथियर साथियर ४ड़़ा शेयरना चाहांचू जाने घंबान मेरो प्रवेष स्तम्बल लेकंड़न बात नेपाली इसाहित का मुर्धन्य हस्ताक्षर हुन डॉक्टर धुर्वचंद्रकाउतम मादन पुरुस्कार विशेता पहलो भेट माने धुर्वसर ले तिम्पनी या खौलम लेक्षावर बाबु भनेर मेरो सानु मेर देखेरे रहे हुला मुँ अत्यस पकत भी से काई सबस्क को नाम बनने नुस ना प्लीज एक्षिन पनी नरोकिकन दुर्वचंद्रकाउतम ने बननुबायो तिमी संकर लामी छाने लाए पड़ा तिमी भुपी सेर्चन लाए पड़ा यो सल्लाको निम्ती मा दुर्वचंद्रकाउतम सर्परती आजीमन रिनी रहने चु आफई ने अर्थपूर्ण हुँच यो संसार मा तबायली कती धेरी किता बरू पड़ू भयको चा वन्ने कुड़ाको योटा संख्यातमक अर्थथ ता चा तर तिसको गुणातमक अर्थथ सकी चाहिना एसा भननना सकती ना जीवन मा हमले कती पड़ें वन्ना पनी कस्ता खालका किता वरू पड़ें वन्ने कुड़ा अर्थपूर्ण हुँच भागिश साली है कि मईले धर्वश संख्यातमक कई ओड़ुपी शेर्चन को सरलता बाट ता समत कृत्त हैं इं दोईटे लेखक को मैरो अफनोो लेखनी मा थुलव प्रभाब्भाब गुपी ले जुन सरल्ता का साथ गारो से अपठ्यारो से अपठ्यारो कुरालाई अभिवेक्त गर्छन। त्यो काभिले तारीफ उर्दुमा मन्चन। प्रसंसा योग्ये छ। सामने त्या लेखा करू दूई प्रकार का हुँचन। योटा एसता हुँचन जसले सजीलो कुरालाई पनी गारो तरीकाले भर्णाप हुचन। साथ इसको काराणी होला कि उनलाई त्यो कुरा आफ़या हुँचन। गुपी चाएं दोस्रो कैटेगोरी का राइटर हुण। गुपी ले चाएं गारो से गारो कुरालाई अप्ठ्यारो से अप्ठ्यारो विशालाई सरल से सरल भासा मव्यक्त गरी देचन। उनले अभुद्य कुरार लाई, बुजने न सकीने कुरार लाई, बुजन गारो कुरार लाई, एती बिश्मय कारी, एती अचम्म लागदो सहस्ता का साथ लेखी दिन्छन, पढ़ने लाई लागशा भूपी ले लेखे का वैनन, पाठाक को मन भित्रे बसे र गुन गुनाय क पड़े, टेलिविजन मा पासे का चा मैना बित्रे माले पारीजात का अंतर बार्ता गरने माउका पाए, पारीजात लाई भेटना पाऊनू, मेरो जीवन को ठूलो सहव बागदो, सरीर मा पक्षाखात, पैरलिसस को बावजू, माले उनमा गजब को आकर सड़ बाए, माले पारीजात को अंतर बार्ता सुरक्षित राखना न सकेको माले दुख लागचा, माले अफिशंग पनी गुणासाचा, पारीजात को मुहार कस्तो कोमल थियू, कोती कोमल मुहार रा कोती सक्षिशाली अफिफेक्ती, आज पनी जब माँ सीरीज को फूल पड़चू, मत यसल आफ बाट पड़न सक्षू, जथा बाट शुरू गरे पनी मत्यसमा टूपचू, अनि मले सारे प्रवापारिका आरका लेखकोन बीपिकोर्याला, मेरो विचार मा उनी नेपाली भासा का सबे वन्दा सक्तिसाली आख्यान लेखकोन, बीपिकोर्याला उनी शांदार लेखक जीवन लेखको एकांकी पन मा बासनी अरू है ना, टोटालीटी मा बासनी अरू प्रती मेरो मन मा ठूल आकर्शन सा, मले यो जीवन को कुने एक छत्र मा महान वेराड सफलता हासिल गरनी हरू भन्दा, तुन्याली नचिनिये का नाम ने किने नहून, कुने साधारान भनिय पर ती मान ही सवह परती मेरो मन मा ठूल आकर्शन सा, मैन सले जीवन ले तेसको समग रता मा बासने को स्थिसकरी का एकांकी विषॉ इना, इस ना, मॉनल लेखक भनलिखक, इस ना, मॉनलेथिक तिंग, I think, It's a multi-dimensional thing. इसले आमले चाहरा ही तिर बड़ा यहर ना सोंक्यों व ते सेमा जीवन को सबेवन्दा ठुलो आकर्ष्रण छो बीपी को वेडाला नेपाली साहित ते का सबेवन्दा सक्ति साले आख्यान लेखा कुन मेरो विचार मा किना मने उनले सबेवन्दा गारो कुरालाई सबेवन्दा सजिल भासमा अभी वेक्ट गरदीं छो बीपी को कुरा गरदाखेरी मनमोन अधिकारी जीको मुखबड़ा सुनेको नेपाल कमने सपार्डिका एक मुरधन्य वेक्टित वाहालाई पनी सम्झन चाहांचू वाल एक दिन मालाई बन्नु भाकती हो सायथ जयर्मन राइटर गेचेलाई कोट करदे बन्नु भाकती हो राजनेतीक दान्त गोड़ा गुण छुँचू विजै को पलिटिकल फ्रिपिल्सीपल्स आर ग्रे बटदा लाइप एकिस मुल्टिकलर राजनेतिक सेतान तको रंख्वाइड हुँँच, पर जीवन आफईमा सब्तरंगी साबने कुरा चाहिएं कईली पनी नविर्शुनुँच त्यों कुरा साय बीपी मां थी पूरा लाग हुँँच मेरे वेक्तिकत विचारमा जीवन लाई त्यसका सबय आयाम हरू लाई उनले बुजे उनले भोगे रर उनले वेक्त गरे जीवन लाई त्यसको गहांतम गहराईमा भोगनुँच पुजनुच रत्यसलाई त्यसके सुगम ताका साथ साय तेमा अविवेक्त गर्नुच उनको ये चमता का मां कायाल चुँचाफ लाग्षा अचामा लाग्षा सरल लेखन सजीलास थायना शिंपल राइटिंगा अविवेक्त गर्नुच ररेक लेहक को लागे चुनवती पुण गर्णुच मा लेखन को ती स्कूल को विध्यार ख्यों जसले सिंपल राइटिंग मा बिश्वास गर्च एक थरी उन्चन आफ उले लेके को गुड़ा आफ है नबुजने गरी कनी लेक्चन लेक्चन पनी क्ये बनाउं? दुर्बोध्य सब्दर को पर्खाल खड़ा गरेर, अप्ठारा सब्दर को पर्खाल खड़ा गरेर तेसे को पचाड़ी आफनो असपस्ट ता, आफनो कन्फूजन वा आफनो अग्यान ता लुगाउनी कोसिस करचन सिर्जना को क्रियेटिविटी को सुन्दर ता तेसको सब्द बढणारणमा हुन्दै न एक थरीले लाग्चा कि देहरेई सब्द राखेर भारी भारी भरकम सब्द राखेर ता पई गईरो वाक्यारु सिर्जना करनो सक्ट नुँँचा मले तेस मा विश्वास साइना मले लाग्दैना कि इसिर्जना को सुन्दर ता सब्द बढणारणमा स्टोरेज अफ उवच्मा हुन्चा मेरो विश्वास मा मान्दचु मेरो मान्नेता केचा वने कि इसिर्जना को सुन्दर ता सब्द बढणारणमा हुन्चा वाक्य सम्रचना को सास्तामा हुँचा मला योपनी विश्वास लागता हैं कि सब्दमा सक्ती चा सब्दमा कुने सक्ती हुँचा यदि कुने सक्ती हुँचा बने वाक्य सम्रचनामा हुँचा कुने सब्द न महान चान न तुच्छे चान तो पाईले तेसको माला कसरी उन्नु भायको छा तेसमा परपर्षण लेखन को यही कख़गा नभुजिर धेरेले धेरेले लेखेगा लेखते मन्ना उन्नीरे छा ओ यहड़ा कुरा चैने पकल छा फेरी मा सरल लेखन को सरस लेखन को पक्षिदार होदा होदै पनी साइट्ति मा कतीपै कृति यरू यसता हुँचा जसले आमले मेनदगरेर पढ़ने परने होँचा मेनदगरेर पढ़ने कृति को कुरा गर दाखेनी म माधवी लेखना शाम्जानाचू मदन मनी दिख्षित माट सापको काल जय कृती माधवी येसमा ज्यान को अथा सागर सा तर पण सजीलो चैना माधवी बारे जग्दीश्की मिरे दाई ठटा गरदे बननों थे यो उतक्रिष्ट क्रितिलाई नेपालीमा अनुवाद गर्नम सक्किये कथी देले ले पड़दा हुन पण सजीलो चैना मन्दाइमा इसको महांतारा महरता कहिली पनी कम हो दैना कथी पए मार गरू एसता होंचांचो हिल्न गार होंचा पर नी सके पची तिहां बड़े देखीने सुन्दर दृष्यको बयान सब्दमा गर्ना सकी देए तेसका अनने करता खेरी सरल लेखन को पक्षेदार होंदा होंदाई पनी मा युकुरा सुइकार करचु एक तम बिनम्रता का सा सुइकार करचु कि लेखन मा सरत्ताको आफनो आकर्शन छा बनी दुरुबोध्य भासा वा दुरुबोध्य सैलीको बनी आफने गरीमा छा सुन्दरता बनी एके प्रकार को कहा होंचार गोरीको आपने सुन्दरता चावने, कालीको रोनक्पनी कम काहा हुँँचार तरा मो बेक्तिका दुरुपले भन्नी हो बने, जीवन मा दुरुबहत्ते ताको पक्षे माचु न लेखन मा टेलविशन मा टेलविशन मा खायर कम बनाऊचु आँदर्शकु को निन्ती, मा लेख चु आप पाथको कोटेंधी पत्रकायरित का पट्नित वा समीक्ष को जान पास गर नो मा पत्रकायरिता मा चु ही ना मा लेखन मा पन तलेको जान पास गरने राय को ऐन Jacqueline तेल्वीजन पत्तकारिता को कुरा करता, शुरुवात का दी नर्मा तेथी बेला का समिक्ष करले, लेखे अनुसार, उनियार को सल्ला अनुसार मैले कारकम चलाए कापे दर्सकले महले उहले रिटायर गरे दिदे, वागई बस मैले टेस्ता अधिकांत स wingा, समिक्ष को कुरा, पड़दी पड़ए भड़ई नँца bize, सुन्कारिता को सुन्दी ही ऑगरें। अनुसार मैले हे एरिदा एरदा अरदै सवनाम धन्या समिक्ष का रिटायर वाए है खर बीतिसचंक केका को कुरा हूं, मुझे लिए आफनों काम गाड़े, मुझे लिए आफनों काम गाड़े, अमेरिका चाहता मेरो प्राध्यापक बनते कि धेरे असफल पत्रकार हरू, पत्रकारिता का सफल मास्टर बन्चन, धेरे असफल लेखक हरू, ठुला समेक्षियक बन्चन, जस्तों मुझे सवयम, सखे You need all different kind of people to make this world go round. खेर, हमेरो कुरा गर देतनों प्रतिवा को. प्रतिवा वनने विशयलाई रामरसंगन नभुजदासमा मपने ठान्थे की कोई मांचेमा बड़ी प्रतिवा होंच रकसेमा कम होंच. त्यस्तो हुँदाईना. मौ स्पस्टता का साथ सफा सब्दमे योकुरा अफना युवामित्र अरलाई भनना चाहांचू. प्रतिवा वने को आफनो रुची को विशयलाई मेना चाहत निरंतर अविराम रूपले लागी राख़दा एक दिन बाठामा बेटीने नतिजाबा है केपनी होंच. मैलकम ग्लाडवेल ले संचार का उच सफल वनिये का मानचेर को अनुसंदान गरी आफनो पुष्टक आउटेर्समा केई कि रोच तत्थे निकाले का चाहांच. तिन मद्धे उड़ा प्रमुख तत्थे उड़ा प्रमुख सिदान्त केई होंच. अरेक सफल ताको पचाडी अथक परिश्ट्रम र निरंतर तर लुकेगोच. खुने इंपनी ब्यक्ती जो सफल बायकोच. उसले आफनो कारे छेतरमा सुरू का दिनमा दस अजार गण्टा साचो अर्थमा खचीके होनुपर्च. प्रतिवावान तिने उन जसले आफुशीत बायको सफे इच्छे माता प्रयोग गरेर रित्त्यायका होंच. अमेरिकी इस्तंबल एकक एरमा बंबैको रहर लागदो कथान च. आफनो जीवनको अंतेमा परमात्मा कोगाडी खड़ा बायर भन्ना सकू. ति मिले मलाई जे जत्ती प्रतिवाद दिये का थियो मैले एक थोपा बाकी न राखी तेसको सबे प्रयोग करे. तेसकारणली गरता मलाई लाखचा हामेरू सपय वराबर रूपले प्रतिवावाद च. फरक एतीम मात्र हो ये हामरू प्रतिवा कुन छेत्र माचा त्यों हमले पईलाउनू परचा औनि तेसमा खटनू परचा. घाम देखे घाम, जुन देखे जुन गरनू हुन्ना. अब मलाई संगीत को स्टूडियो मा जान देखे घाक भायक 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 भ कुन कुरे मरे उचीच? कुन छेतरे स्थोच? जसमा तपई लागे मनी तप Опालय संतोसँच? तप लाए स्वांत शुखायी। तप लाए अंतर मन कौने नाखोच? जसमा लागुझष? सफलागा सफलता चोट बीनौच? सबलता रहा सबलता यवड़ी सिखा का दूई अपाता होन। कहली के पल्टीं सा कहली के पल्टीं सा Forget about success and failure. Just keep doing what you love. Just keep walking the path which you love. That's it. अजले ये दिए.